नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे S B educator YouTube channel में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, FYBA के जो स्टूडेंट्स हैं, आप सब लोगों के लिए कल ही अपना पेपर है और बहुत ही कन्फ्यूजन है स्टूडेंट्स में कि जो अलग-अलग वाले दो सब्जेक्ट्स हैं, Prayojanmulak Hindi है और दूसरा एक है अलग वाला जिसका नाम है वैकल्पिक Hindi. और बहुत स्टूडेंट्स के कमेंट्स आए हैं जिनका कहना है कि Prayojanmulak Hindi पे कहीं पर भी क्वेश्चंस नहीं मिल रहे हैं, MCQ क्वेश्चंस नहीं मिल रहे। तो इसलिए FYBA के जो स्टूडेंट्स हैं सेमेस्टर फर्स्ट के लिए प्रयोजनमूलक जो Hindi है इसके ऊपर मैं आ, कुछ आ, कुछ क्वेश्चंस MCQ क्वेश्चंस दे रहा हूँ। लेकिन ये जो क्वेश्चंस है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप सब लोगों ने ये वीडियो पूरा ही देखना चाहिए। और आपके जो फ्रेंड्स हैं जिन्होंने ये Prayojanmulak Hindi चूज़ किया है तो उनको भी ये वीडियो शेयर मत शेयर करना मत भूलो। तो आप सब लोगों के लिए एक मेरा कहना है कि जो आप मेरे यूट्यूब चैनल पे पहले ही आए हैं और ये वीडियो आप पहले ही देख रहे हैं तो प्लीज़ मैंने बहुत सारे MCQ क्वेश्चंस डाले मेरे यूट्यूब चैनल पे और मैं डालता भी रहता हूँ, तो आप प्लीज़ मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलो ताकि आपको मेरा जो नया वाला आने वाला जो वीडियो है उसका आपको वीडियो देख देख पाएंगे आप। और सब्सक्राइब बटन के आगे ही एक नोटिफिकेशन टैब बेल आइकॉन है, उसको भी प्रेस कीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन डायरेक्टली ऑटोमेटिकली नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो दोस्तों शुरू करते हैं हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को। तो यहाँ पे पहला वाला क्वेश्चन है, प्रयोजन का अर्थ क्या है? तो यहाँ पे ऑप्शंस है इस्तेमाल, आकृति और उद्दिष्ट। तो इसमें से सही आंसर है क, उद्दिष्ट। प्रयोजन का अर्थ है उद्दिष्ट। इसके आगे वाला क्वेश्चन है, संप्रेषण का माध्यम क्या है? तो संप्रेषण का माध्यम क्या है, इसके लिए ऑप्शंस है शब्द, ध्वनि, भाषा। तो इसका सही आंसर है क, भाषा। संप्रेषण का माध्यम भाषा होता है। इसके आगे वाला क्वेश्चन है, विशेष कार्य के संदर्भ में प्रयोग किए जाने वाली Hindi को क्या कहा जाता है? तो इसके ऑप्शन है सामान्य Hindi, Prayojanmulak Hindi और इसमें से नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर है ब, Prayojanmulak Hindi. इसके आगे वाला क्वेश्चन है, कार्यालयीन और वैधानिक उद्देश्य के लिए कौन सी Hindi कहा Hindi का इस्तेमाल किया जाता है? तो इसके ऑप्शंस है Prayojanmulak Hindi, सामान्य Hindi और इसमें से नहीं। और इसका भी आंसर है अ, Prayojanmulak Hindi. इसके आगे वाला क्वेश्चन है, निम्नलिखित से Prayojanmulak Hindi में कौन से रूप है? निम्नलिखित से Prayojanmulak Hindi के कौन से रूप है? शिक्षा भाषा और बाल भाषा, बोली भाषा और राजभाषा और इसमें से नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर है ब, बोली भाषा और राजभाषा, ये Prayojanmulak Hindi के रूप है। तो इससे आगे वाला क्वेश्चन है, Hindi राजभाषा का उल्लेख राज्य घटना के कौन से अनुच्छेद में आया है? तो इसके लिए ऑप्शंस है अनुच्छेद 343 से 351, अनुच्छेद 21 से 35 और अनुच्छेद 35 से 74। तो इसका सही आंसर है अनुच्छेद 343 से 351। अनुच्छेद 343 से 351 में Hindi का राजभाषा करके उल्लेख आया है राज्य घटना के अनुच्छेद में। तो इसके आगे वाला क्वेश्चन है, राज्य घटना के अनुसार राजभाषा Hindi की लिपि कौन सी है? राज्य घटना के अनुसार राजभाषा Hindi की लिपि कौन सी है? इसके ऑप्शन है तमिली, ब्राह्मी और देवनागरी। तो इसका सही आंसर है क, देवनागरी। इसके आगे वाला क्वेश्चन है, भारत में सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? तो इसके ऑप्शन है अंग्रेजी, मराठी और Hindi. तो इसका सही आंसर है क, Hindi. भारत में सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा है Hindi. इसके आगे वाला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी बोली भाषा, बोली या भाषा Hindi के अंतर्गत नहीं आती है? तो इसके ऑप्शन है बांगरू, अवधी, तेलुगु। तो इसका करेक्ट आंसर है क, तेलुगु, यानी कि बांगरू और अवधी ये Hindi के अंतर्गत आने वाली भाषाएँ हैं। तो इसके आगे वाला क्वेश्चन है, निम्न निम्न में से कौन सी भाषा देवनागरी में लिख, लिप, देवनागरी लिपि में लिखी जाती है? तो इसका ऑप्शन है मराठी, उड़िया और सिंधी। तो इसका सही आंसर है अ, मराठी। इसके आगे वाला क्वेश्चन है, वर्तमान Hindi का प्रचलित रूप कौन सा है? तो इसके ऑप्शन है अवधी, खड़ी बोली और देवनागरी। तो इसका सही आंसर है ब, खड़ी बोली। इसके आगे वाला क्वेश्चन है, दक्षिणी भारत Hindi प्रचार सभा का मुख्यालय कहाँ स्थित है? इसका ऑप्शन है चेन्नई, मैसूर, हैदराबाद। इसका करेक्ट आंसर है अ, चेन्नई। इसके आगे वाला लास्ट क्वेश्चन है, संविधान के अनुच्छेद 351 में किस विषय का वर्णन किया है? तो ऑप्शंस है संघ की राज्य भाषा का, पत्राचार की भाषा का और Hindi के विकास के लिए निर्देश का। तो इसका सही आंसर है क, Hindi के विकास के लिए निर्देश का संविधान के अनुच्छेद 351 में वर्णन किया है। तो दोस्तों ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, तो मैं चाहता हूं आप सब लोगों को इसका बहुत ही बेनिफिट मिले और आपके फ्रेंड्स को भी इसका बेनिफिट मिलना चाहिए। तो आप सब लोगों ने इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो और आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना मत भूलो और आपको और कोई प्रॉब्लम्स है, डिफ़िकल्टीज़ है तो कमेंट में लिखना भी मत भूलो। धन्यवाद।